हेलो दोस्तो देसी जीलरी डिजाइन में आप सभी का स्वागत है दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे 2022 की बहुती प्यारी आर्ड की डिजाइन के बारे में तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं दोस्तो आप हमारी वीडियो को देखते हो लेकिन वीडियो को नहीं करते हो तो वीडियो को लाइक जरूर करें दोस्तो इस वीडियो की पहली डिजैन की बात करें तो ये एक एमबुच फैंसी देशी आड की डिजैन है जिसे अबारा तुला में बनवा सकते हैं और इसमें जो भी नगीने वो मीने का काम किया गया हैं वहाँ पर आप अपने हिसाब से नगीने वो मीने का काम करवा सकते हैं दोस्तो देशी आड की ये डिजैन देखने में बहुत ही जदा सांदार लगने वाली है दोस्तो अगली डिजाइन की बात करें तो ये भी एक DCR की डिजाइन है जिसे आप आर तोला में बनवा सकते हैं और इसमें जो भी नगीने वो मीने का काम किया गया है वहाँ पर आप अपने हसाब से नगीने वो मीने का काम करवा सकते हैं दोस्तो देसी आर्ड की ये डिजाइन भी देखने में बहुत ही ज़्यदे सांदार लगने वाली है दोस्तो अगली डिजाइन की बात करें तो ये भी एक एमबोज फैंसी देसी आर्ड की डिजाइन है जिसे आप 12 तुला में बनवा सकते हैं और इसमें जो भी नगीने वो मीने का काम किया गया है वहाँ पर आप अपने हैसाब से नगीने वो मीने का काम करवा सकते हैं दोस्तो देसी आड़ की ये डिजैन भी देखने में बहुत ही ज़ज़ा सांधार लगने वाली है दोस्तो अगली डिजेन की बात करें तो ये भी एक एमबोज फैंसी देसी आड़ की डिजाइन है जिसे आप चब्द तोला में बनवा सकते हैं और इसमें जो भी नगीने वो मीने का काम किया गया है वहाँ पर आप अपने हसाब से नगीने वो मीने का काम करवा सकते हैं दोस्तो नेक्स डिजेन की बात करें तो ये भी एक देसी आड़ की डिजाइन है जिसे आप चुद तोला में बनवा सकते हैं और इसमें जो भी नगीने वो मीने का काम किया गया हैं वहाँ पर आप अपने हसाब से नगीने वो मीने का काम करवा सकते हैं दोस्तो देसी आड की ये डिजाइन भी देखने में बहुत ही जदा प्यारी लग रही है दोस्तो नेक्स डिजाइन की बात करें तो ये भी एक देसी आड की डिजाइन है जिससे अब 12 अला में बनवा सकते हैं और इसमें जो भी नगीनों का काम किया गया है वहाँ पर आप अपने असाब से नगीने लगवा सकते हैं दोस्तो देसी आड की ये डिजाइन भी देखने में बहुत ही जदा सांदार लगने वाली हैं दोस्तो नेक्स डिजाइन की बात करें तो ये भी एक एमबोज फैंसी देसी आड की डिजाइन है जिससे आप चूधा तोला में बनवा सकते हैं और इसमें जो भी नगीने वो मीने का काम किया गया है वहाँ पर आप अपने साबसे नगीने वह मिने का काम करवा सकते हैं दोस्तो देसी आड़ की यःर डिजाइन भी देखने में बहुत ही जदा सांधार लगने वाली है दोस्तो अगली डिजाइन की बात करें तो यह भी एक देसी आड़ की डिजाइन जिससे आप सिरफ 6 तोला में बनवा सकते हैं और इसमें जो भी नगीने वो मीने का काम किया गया है वहाँ पर आप अपने हसाब से नगीने वो मीने का काम करवा सकते हैं दोस्तो देसी याड की यह डीजाइन भी देखने में बहुत ही ज़दा सांदार लगने वाली है दोस्तो नेक्स्ट डिजैन की बात करें तो ये एक बड़ी साइज में देसियार्ड की डिजैन है जिससे आउचुगदा तोला में बनवा सकते हैं और इसमें जो भी नगीने वो मीने का काम किया गया है दोस्तो अबली डिजैन की बात करें तो ये एक बड़ी साइज में देसियार्ड की डिजैन है जिससे आप 15 तुला में बनवा सकते हैं और इसमें जो भी नगीने वो मीने का काम किया गया है वहाँ पर आप अपने असाबसे नगीने वो मीने का काम करवा सकते हैं दोस्तो देसियार्ड की ये डिजैन देखने में बहुती ज़्यदा सांधार लगने वाली है दोस्तों नेक्स्ट डिजयन की बात करें तो ये भी एक बड़ी साइज में देशी आर्ट की डिजयन है जिसे आप सिरफ 14 तोला में बनवा सकते हैं और इसमें जो भी नगीने वो मीने का काम किया गया है वहाँ पर आप अपने साइज से नगीने वो मीने का काम करवा सकते हैं दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि आपको देशी जोलरी की नई से नई डिजयन बहुत ही जल्दी देखने को मिल सकें